हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? एक आदमी है जो सारा दिन मजदूरी करता है, थोड़े बहुत पैसे उसके पास आते हैं और उसी पैसे से जो भी बनता है रात को खाना खाता है और सो जाता है। मतलब सिंपल भाषा में बात करो, मजदूर आदमी है, गरीब आदमी है। एक दूसरा आदमी है जो बहुत पैसा है जिसके पास और वो रेंटल इनकम से ज़्यादा कमाता है, रादर उसकी कमाई ही रेंटल इनकम से है। रेंटल मतलब पैसिव इनकम जिसको हम कहते हैं, सिंपल भाषा में बोलो तो किराया, किराया खाता है बैठ के। चार पांच दुकानें हैं, दो तीन घर हैं, किराए पे दे रखे हैं, उस उससे अच्छा खासा किराया आता है जिससे वो अपना घर चलाता है, अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी गाड़ी में घूमता है, सब कुछ। इसके लिए आपके मन में ज़्यादा रिस्पेक्ट आएगी? चलो आपकी छोड़ो, सोसाइटी के हिसाब से सोचो, थोड़ा और सिंप्लीफाई कर देता हूँ चीज़ों को। सोसाइटी किसको ज़्यादा अहमियत देगी? एंड प्लीज़ रिमेंबर, सोसाइटी हम लोगों से बनती है, ठीक है ना? जैसा हम लोग जनरल, सो कॉल्ड जनरल जो सोच होती है उससे सोसाइटी बनती है। तो जनरल आदमी या नॉर्मल आदमी क्या कहेगा? ऑफ कोर्स जिसके पास पैसा है, भाई अच्छी कमाई करता है, उसी की ज़्यादा रिस्पेक्ट होएगी। लोग उसको घर पे बुलाएंगे, खाना खिलाएंगे, इंटरव्यू होएंगे, बहुत कुछ होएगा अगर वो बहुत ज़्यादा कमा रहा है तो। ऑफ कोर्स मनी पे सारा डिपेंडेंसी है। लेकिन जो बेचारा मजदूर है उसको कोई नहीं पूछेगा। थोड़ा सा समझ में आ रहा है आपको ब्रेन की वायरिंग किस तरीके से है, किस तरीके से हमारा दिमाग सोचता है, हमारा दिमाग किस चीज को ज्यादा ग्लोरीफाई कर रहा है? खाली बैठ के खाने को। बंदा कुछ काम धंधा नहीं कर रहा जी, फ्रैंकली बात कर रहा हूँ, कोई काम नहीं है उसके पास, सिर्फ किराया खाता है बैठ के। हम उसको बहुत रिस्पेक्ट दे रहे हैं। अगर आप उससे पूछोगे ना, अगर आप उसके क्लोज फ्रेंड होएगे होगे, उसके अंदर डाइव इन डीप कर जाओगे ना, वो आपको जब आपके सामने बातचीत करेगा ना, जब खुलेगा ना, बताएगा मेरे को रात को नींद नहीं आती। भाई साहब एसी के नीचे उसको नींद नहीं आ रही रात को, और जो मजदूर है ना उसके पास पंखा भी नहीं है, फिर भी एकदम बढ़िया तरीके से रात को सोता है। फर्क आ रहा है समझ में? लोगों की रिस्पेक्ट और वो सब बहुत मिल रही है, अंदर से वो खत्म है बिल्कुल। और लोगों की रिस्पेक्ट क्यों मिल रही है? जस्ट बिकॉज काम नहीं करता, फिर भी उसके पास बहुत पैसा है, बहुत कमाता है। हम पैसिव इनकम को बहुत ज्यादा ग्लोरीफाई करके देखते हैं।
कि बिना कुछ करे पैसा मिलता है, ऐसा है वैसा है। मेरे को आज भी याद है आ, मैं दिल्ली जाता था ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाने के लिए, ट्रेन में रोज मेरा अप डाउन होता था। जो डेली पैसेंजर्स होते हैं ना, उनका डब्बा फिक्स होता है, और डब्बा भी फिक्स क्या, जगह भी फिक्स होती है, मतलब कौन सी सीट पे बैठेंगे, बोगी भी फिक्स है और जो सीट है वो भी फिक्स है। तो मेरी भी फिक्स रहती थी जहाँ पे मैं बैठता था। ऑफकोर्स सबका अपना ग्रुपिज्म होता है, सर्कल होता है जिसमें लोग बैठते हैं, बातचीत करते हैं एंड सो ऑन। एक बार क्या हुआ, ट्रेन मतलब मैं बहुत लेट हो गया और ट्रेन निकल रही थी, है ना, चलती चलती मैंने जैसे तैसे करके पकड़ी। मैं बैठा एक जगह पे और वहां पे लोग पता है क्या बात कर रहे थे उस टाइम पे ना, नई ट्रेन शुरू हुई थी रोहतक से रेवाड़ी के लिए, एक ट्रेन जाती थी सिर्फ एक पूरे दिन में। वहां पे बैठे लोग बातचीत कर रहे कि अभी सरकारी नौकरियां लगी थी और मेरी मेरी भी नौकरी लग गई है, और वो जो होता है ना, जो फाटक उठाने वाला काम होता है, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा, जो भी होती है वो पोस्ट लगी, मतलब ग्रुप डी पोस्ट, बिल्कुल लोअर लोअर पोस्ट पे सिलेक्शन हुआ है। और उन्होंने मेरे को रोहतक बिठा दिया, यार मेरे को तो रेवाड़ी वाली लाइन पे बैठना था, पूरे दिन में सिर्फ एक ट्रेन आती है। सोच देखो लोगों की, समझ रहे हो? मतलब अब कई कई स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि हाँ भाई ठीक है भाई क्या हो गया, एक ट्रेन आती है वहाँ ज़्यादा मजा है, यहाँ बैठने में तो बहुत ज़्यादा ट्रेन आएंगी, बहुत काम करना पड़ेगा, ऐसा वैसा। तब देख रहे हो ये जनरल जनरल सोच कैसी हो चुकी है, मतलब काम नहीं करना। सिंपल भाषा में बात बोलूं, मन कहता है काम मत कर। ऐसे थोड़ी इतने बड़े बड़े लोग कह के गए हैं आराम हराम है। इतना गलत शब्द क्यों बोला गया आराम के लिए? आराम हराम है बोला जाता है ना, क्यों? बड़े लोग इतने बेवकूफ थोड़ी थे जो कह के गए हैं ये सब कहावतें। बात समझने की कोशिश करो, आपका मन कभी नहीं कहेगा काम करने के लिए, but still you have to do it. आपकी बॉडी बनी है काम करने के लिए, शरीर बना है काम करने के लिए। अब हर चीज का मुझे पता है आप लोगों को जब तक प्रूफ ना दिया जाए तो लोग समझते नहीं है। एक्सरसाइज क्यों करते हो, पसीना क्यों निकालते हो? पसीना निकालने से आप कमजोर हो जाते हो, वीक हो जाते हो एक्सरसाइज करने से, या पावरफुल बनते हो? काम किया, मेहनत करी और पावर आई। तो हमारी बॉडी जो बनी है वो बनी है काम करने के लिए, और मन क्या कहता है, काम बिल्कुल मत कर, खाली बैठ, मौज ले। समझ रहे हो? ईस्ट एंड वेस्ट है ये। मन कहता है इधर चल, शरीर कहता है इधर चल, क्या करें क्या ना करें।
ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये था उन स्टूडेंट्स को जगाना <clears throat> जो सो रहे हैं अभी तक, जिनको अभी तक ये लगी जा रहा है कि ठीक है यार जो होगा हो जाएगा, जिंदगी में बहुत बड़ी जिंदगी है, कुछ ना कुछ तो कर लेंगे, कुछ ना कुछ तो बन ही जाएँगे। नहीं, ऐसे जिंदगी कभी नहीं चलती। खाली बैठ के कमा भी लोगे ना, खाली बैठे खा भी लोगे, पुश्तैनी अगर तुम्हारे दादा परदादा और जो भी है बहुत जमीनें छोड़ के गए हैं, बहुत कुछ है तुम्हारे पास, अंदर ही अंदर बेटा तिल तिल मरोगे, तिल तिल, समझ रहे हो? खाली दिमाग शैतान का घर, सुने है ना, ऐसे नहीं। अलग अलग थॉट्स, अलग अलग चीजें, अलग अलग टेंशन, फालतू की बेतुकी बातें, बेतुका दिमाग खराब होता रहेगा। सबसे बड़ा, मेरे अकॉर्डिंग सबसे बड़ा सिन है, पाप है खाली बैठना। तो कभी भी आज के बाद ऐसे लोगों को ग्लोरीफाई कभी मत करना जो किराया खा रहे हैं, खाली बैठे हैं घर पे, मौज ले रहे हैं, यार मेरी तो ऐसी किस्मत नहीं बनी, मैं तो इतनी मेहनत कर रहा हूँ फिर भी कुछ नहीं कमा रहा, वो कितनी मजे ले रहे हैं जिंदगी के, कितना अच्छा कर रहे हैं एंड सो ऑन। कुछ नहीं कर रहे बेटा, अंदर से देखोगे तो पता लगेगा कितने टूटे हुए हैं ऐसे लोग। तो आज से, अभी से, इसी वक्त से एक बात ठान लो, मन कभी नहीं कहेगा काम करने के लिए, लेकिन तुम्हारी बॉडी बनी है काम करने के लिए। तो अपनी बॉडी की सुनो, मन की बिल्कुल मत सुनो। कुछ जिंदगी में कर जाओगे, बन जाओगे, नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा जिंदगी में। सीधी बात है, मेहनत करनी आज से, अभी से, इसी वक्त से शुरू कर लो। जो एटलीस्ट तुम्हारी बॉडी की डिमांड है उसको तो पूरी करोगे कि नहीं करोगे? ठीक है ना। मन चले आदमी की कोई रिस्पेक्ट नहीं होती बेटा, कोई नहीं स-, अ, मतलब मानता उसको। एक बात याद रखना लाइफ में, सोसाइटी है, समाज है, जैसा है सो है, हम उनको कुछ नहीं कर सकते, हम तो मतलब क्या कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट खुद को तो चेंज कर सकते हैं ना। तो आज से मजदूर के लिए ज्यादा रिस्पेक्ट होनी चाहिए तुम्हारे दिमाग में, बजाय कि एक ऐसे आदमी के जो खाली बैठा कमा रहा है और खा रहा है। ठीक है। अच्छा एक बात और, आज संडे है, आज मैं लेक्चर नहीं लेता हूँ, आप जानते हैं आज रेस्ट का दिन है, थोड़ा सा फैमिली के साथ मैं टाइम स्पेंड करूंगा। और कल से आपके लेक्चर्स जो हैं, पेड का सीएन का लेक्चर आ जाएगा और जो डीएसए हमारा चल रहा है YouTube पे उसका भी लेक्चर आ जाएगा। ठीक है बेटा, thank you so much, bye bye. Video अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। और जो ये वीडियो मेरा फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मैं बता देता हूँ मेरे YouTube पे भी कोर्सेज चलते हैं और पेड कोर्सेज भी चलते हैं। YouTube पे मैं पूरा डिटेल में पढ़ाता हूँ, काफ़ी लंबी चौड़ी प्लेलिस्ट होती हैं, जैसे discrete mathematics around 200 hours की है, वन आवर्स या 150 आवर्स के अराउंड toc की प्लेलिस्ट है, तो इतना स्टूडेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता, इसीलिए मैंने पेड कोर्सेज लॉन्च किए हैं और वो भी सिर्फ स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पे ही लॉन्च किए हैं। और अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आपको ऐप का और Website का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप अकाउंट बना सकते हैं ऐप पे, और मेरी गारंटी आपको कभी कॉल नहीं आएगा, आपका डेटा एकदम प्राइवेट रहेगा, है ना। आपको कभी परेशानी नहीं होगी कि हाँ जी कोर्स कब परचेस करोगे, कोर्स कब परचेस करोगे, ऐसे कभी कॉल नहीं आएगा, ठीक है। क्योंकि मैं अकेला आदमी हूँ, मेरे पास कोई सेल्स टीम नहीं है जो लोगों को कॉल कर करके परेशान करेगी एंड सो ऑन, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के अकाउंट बनाओ, देखो फ्री लेक्चर्स कुछ कुछ अवेलेबल है, आप वहाँ से जज कर सकते हैं किस तरीके से मैंने पढ़ा रखा है। वैसे YouTube मोर देन सफिशिएंट है, आप वहाँ से देख करके भी जज कर सकते हैं कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूँ। अगर आपका इंटरेस्ट बन रहा है, सब कुछ लग रहा है आपको, कंटेंट एकदम सेम है, द ओनली थिंग इज मैंने उसको बहुत टू द पॉइंट कर दिया है, ठीक है। YouTube पे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, बट उसको मैंने काफ़ी हद तक कट शॉर्ट करके टू द पॉइंट करके मैंने कोर्सेज बना रखे हैं। डिस्क्रीट मैथमेटिक्स सिर्फ 90 आवर्स में मैंने कंप्लीट किया पेड में, toc मैंने अराउंड 80 आवर्स में कंप्लीट किया पेड में, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, toc और डिजिटल, ये तीन सब्जेक्ट्स कंप्लीटेड हैं। सीएन computer नेटवर्क सभी चल रहा है, इन इनके कॉम्बोज भी अवेलेबल रहते हैं। जैसे आप डिस्क्रीट मैथमेटिक्स toc का कॉम्बो ले सकते हो, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स toc सीएन का कॉम्बो ले सकते हो, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स toc और डिजिटल और सीएन चारों का इकट्ठा भी कॉम्बो ले सकते हो एंड सो ऑन। हर तरीके का कॉम्बो अवेलेबल है, आप वो देख सकते हैं। ट्रिपल फाइव का वन ईयर का कोर्स है, ट्रिपल सेवन के लिए टू ईयर्स के लिए और ट्रिपल नाइन के लिए थ्री इयर्स का पर कोर्स ये फीस है, ठीक है। कॉम्बो में थोड़ा बहुत डिस्काउंट हो जाता है, आप वो देख सकते हैं। Website पे जाइए, ऐप पे जाइए, वहाँ पे कोर्सेज का लिंक होगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और ऑफकोर्स सबसे बड़ा फायदा ये है, YouTube पे डिस्ट्रैक्शंस बहुत होती हैं, मेरे पेड कोर्सेज में डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं होती है, एकदम टॉप नॉच क्वालिटी का कंटेंट है, वॉइस क्लैरिटी एकदम फर्स्ट क्लास है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, है ना। और स्मार्ट बोर्ड पे मैं टीच कर रहा हूँ, अलग अलग कलर्स लेकर के पढ़ाता हूँ, तो एकदम प्रॉपर ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी आपको। एक बार आप लेक्चर्स देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है बेटा। Thank you so much, bye bye. अच्छा, और एक बात चलते चलते और बता देता हूँ, जो स्टूडेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनको लगता है कि मैं ट्रिपल फाइव भी अफोर्ड नहीं कर सकता, वैसे तो ट्रिपल फाइव में एक सिंपल पिज्जा भी नहीं आता, ढंग का पिज्जा खाने जाओगे वो भी काफ़ी महंगा पड़ता है, और लेकिन मैं ट्रिपल फाइव में एक साल की वैलिडिटी के साथ, मतलब GATE 2025 की वैलिडिटी के साथ एक एक कोर्सेज आपको दे रहा हूँ, है ना। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है अफोर्ड नहीं कर सकते, आप मुझे ईमेल कीजिए, मैं जो नीडी स्टूडेंट्स होते हैं उनको फ्री में भी दे देता हूँ, और जो स्टूडेंट्स को कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होते हैं, कुछ दिक्कत होती है, मैं उनके लिए डिस्काउंट भी कर देता हूँ। मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे को कोई धंधा नहीं बनाना, एजुकेशन इज अ सर्विस, है ना, एक सेवा है ये, और वो सेवा भावना से ही मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप मुझको ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको डिस्काउंट या आपको जो जैसे भी है आप मेरे से बात कर सकते हैं, ठीक है, ईमेल के थ्रू। अच्छा, और एक बात और बता देता हूँ, मेरे कंटेंट जो होता है वो रिकॉर्डेड होता है, लाइव नहीं होता, ठीक है। रिकॉर्डेड का फायदा ये है कि जब मेरी, मैं अपनी सहूलियत के हिसाब से रिकॉर्ड कर सकता हूँ और आप अपनी सहूलियत के हिसाब से देख सकते हो, तो दिक्कत नहीं आएगी बिल्कुल भी। और, और ऑफकोर्स बिल्कुल प्रॉपर मतलब ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी, आप देखोगे तो पता लग जाएगा। अच्छा, डाउट की प्रॉब्लम कई स्टूडेंट्स को रहती है कि डाउट कैसे सॉल्व होंगे एंड सो ऑन, तो वो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टेलीग्राम चैनल है हमारा, पेड कोर्सेज के लिए अलग से है, उसमें आप एनरोल कर सकते हो और उसमें मैं पर्सनली खुद रिप्लाई करता हूँ स्टूडेंट्स के डाउट्स को, ठीक है ना। रात को मैं पूरा टेलीग्राम देख करके सोता हूँ।
जो भी स्टूडेंट्स ने मुझे टैग किया होता है डाउट्स में, मैं उनका आंसर कर देता हूँ। मैं हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ स्टूडेंट्स को कि पहले आप डाउट पूछिए, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं ग्रुप में वो आंसर कर देंगे। नहीं सेटिस्फाइड हुए या कुछ दिक्कत आई आपको तो आप मुझे टैग कर सकते हैं, रात को सोने से पहले आपको रिप्लाई मिल जाएगा। ठीक है, okay, thank you so much, bye bye.